गुड मार्निंग स्टुडेंट्स आज का क्वेस्टेन है आपका पार्ट नंबर जी एक्सराइज 1.1 का पार्ट जी ठीक है आज आपको इसको सॉल्व करोगे इसमें आपको पूछागे इसमें आपको बोल लागे है फिल इन दा ब्लैंक्स कि यह जो बॉक्स से बने हुए न जिसमें बेहला प्लेस होता है वो वन्स ठीक है और दूसरा प्लेस होता है आपके पास टैन्स ठीक है ऐसे मतलब ऐसे आपके पास बने होते हैं यह देखो once, 10, 100, thousand आपको अभी 1,000 तकी है तो आप थावज़न तकी पड़ोगे once को आप लिखते हो ओ में ठीक है TENS को आप लिखते हो T से 100 को आप लिखते हो H से और 1000 को आप लोग लिखते हो T H से ठीक है ONCE TENS HUNDRED TOU SEND ठीक है ऐसे वाले जैसे मतलब के आपके पास यह नंबर है 4, 3, 2, 9 ठीक है तो यह जो 9 है वो आगया ONCE पे जो 2 है वो आगया TENS पे जो 3 है वो आगया 100 पे और जो 4 है आपको पास वो आगया 1000 पे तो ये 1, 10, 100, 1000 ये नंबर ऐसे होते हैं 1, 10, 100, 1000 अब इन नंबर्स को पता चरह आपको कि 1, 10, 100, 1000 पे नंबर कैसे होते हैं यही नंबर आपने आपने जैसे इस नंबर को लिखा ना वैसे ही आपने बाकी के numbers को वो जो fill ups दी है ना उसमें देखना है कि उसकी place value क्या है और उसको वहीं पे fill करना है आपने अब देखो आपने इसको कैसे fill करना है अब देखो first question था आपके पास six zero nine two ठीक है once tens hundred thousand once पे कितना आया two वो हमने once वाले box में भर दिया tens पे कितना है हमारे पास nine वो हमने tens वाले box पे भर दिया अब hundred पे क्या है हमारे पास यहाँ पे zero वो हमने zero put किया hundred में ठीक है और thousand पे कौन सा है six वो हमने यहाँ put कर दिया यह आगे ना once पे two tens पे nine hundred पे zero और thousand पे six अगे next यह नंबर है 9520 once tens hundred thousand और यह नंबर वना 9520 ठीक है अब इसको उसी के place की साब से आपने फिल करना है once पे zero tens पे two hundred पे five thousand पे nine ठीक है next question है one zero seven six one thousand seventy six once tens hundred thousand one thousand seventy six ठीक है अब देखो आपने इस नंबर को का से फिल करना है once पे क्या आपके पास six वो आपने यहाँ लिखती है tens में क्या आपके पास seven वो आपने tens पे लिखती है hundred पे क्या आपके पास zero वो आपने यहाँ लिखती है और thousand में क्या आपके पास one अब देखो next question है four, nine, zero, eight, zero ones, tens, hundred, thousand ये बना 9080 अब देखो ones पे आपके पास कौनसा डिजिट है, zero वो आप ones पे fill कर दोगे ठीक है, tens पे आपके पास कौनसा डिजिट है, eight वो आप tens पे fill कर दोगे hundred में आपके पास कौनसा डिजिट है, zero वो आप zero में fill कर दोगे और thousand में आपके पास क्या डिजिट है, nine वो आप thousand में fill कर दोगे आपने इन questions को जैसे fill किया, जो बाकी के दो questions है उनको भी आपने वैसे ही करना है वैसे ही fill करना है, ठीक है जो दो पार्ट है, वो आपने खुद करने है ओके students, thank you have a good day जो आपने खुद करने है